साल 2023 की अगर बात करें तो भारत के लिए ये साल उल्लेखनीय रहा।
बिल्कुल, तो आप सभी को बधाई। और आइए कैलेंडर के पन्ने पलटकर महीने दर महीने जानते हैं आखिरकार जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक क्या विशेष उपलब्धि रही। जनवरी 2023 की बात करते हैं पहले।
जनवरी हम्म तो जनवरी 2023 में भारत के हिस्से में आई थी जी ट्वेंटी की अध्यक्षता, जिसकी थीम थी one earth one family one future, यानी
एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य। फरवरी में बजट पेश हुआ और वहां पर green grwoth पर काफी फोकस था। ई ट्वेंटी फ्यूल
हम्म, और मार्च की अगर बात करें तो भारत को मिली खुशखबरी।
<laughs> दो दो oscars. अप्रैल में भारत बना मोस्ट पॉपुलस नेशन।
और मार्च की बात करें तो मार्च में
मई में हमारा शो तो शुरू हुआ था, नई संसद भवन भी भारत को मिली।
मई में।
जून में digital dhamaka, यानी डिजिटल पेमेंट्स में भारत अग्रणी स्थान पर पहुंचा। जुलाई में इनकम टैक्स समय से फाइल की बहुत से लोगों ने
और ये रिकॉर्ड तोड़ दिया हम लोगों ने। फिर अगस्त हमने सतहत्तरवां अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया।
हम्म, अगस्त में और chandrayaan 3 सफलतापूर्वक चांद की सतह पर पहुंचा। सितंबर में G 20 summit का आयोजन हुआ।
और अक्टूबर की बात करें तो क्रिकेट world cup सब पर छाया हुआ था।
नवंबर में अयोध्या का दीपोत्सव एक Guinness world book of record बना, 22 लाख से ज्यादा दिए। और दिसंबर आते आते svarved mahamandir, जी हां, लार्जेस्ट मेडिटेशन सेंटर बनारस में उसका उद्घाटन हुआ। और अब जब हम कह रहे हैं अलविदा 2023 और सुस्वागतम 2024, तो आइए इन विशेष उपलब्धियों पर बातचीत करते हैं। डीडी मॉर्निंग शो के इस ईयर एंड स्पेशल में आज हमारे साथ हैं आचार्य प्रतिष्ठा जी। नमस्कार।
धन्यवाद।
आपके लिए इस साल कैसा रहा? जिंदगी की कौन सी नई ऐसी सीख आचार्य प्रतिष्ठा जी ने इस साल सीखी?
हाँ हाँ हाँ, हमें लगता है कि हर वर्ष हमें बहुत कुछ दे करके जाता है और जितना आगे बढ़ना आवश्यक है उतना सिंहावलोकन करना भी आवश्यक है।
<laughs>
जैसे आपने कितने खूबसूरत तरीके से सिंहावलोकन किया कि देखिए हमारी ये ये उपलब्धियां रही, तो हमें तो जीवन में परमात्मा ने बस ये जो एक मोटिवेशन दिया हुआ है कि आप दूसरों के जीवन में परिवर्तन लाएं, आप योग के माध्यम से, अध्यात्म के माध्यम से, भारतीय संस्कृति के माध्यम से परिवर्तन लाने का काम करें। उसमें दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी हो रही है और यही हम प्रार्थना करते हैं कि जिस तरह से देश बढ़ रहा है इसी तरह से सारे देशवासी भी आगे की ओर बढ़ते रहें।
आध्यात्मिक प्रगति की अगर बात करें तो अभी जैसे भारत में सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर अब बन गया है और इंफ्रास्ट्रक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये काफ़ी बड़ा है। लगभग बीस हज़ार लोग एक साथ यहाँ पर मेडिटेट कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
तो इस बारे में आपको क्या लगता है, कितनी ज़्यादा अगर वर्ल्ड को हम कोई मैसेज देना चाहें तो क्या रहेगा?
मुझे लगता है विश्व को तो हमने एक बहुत बड़ा मैसेज वसुधैव कुटुंबकम के माध्यम से दे ही दिया है और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी जिस प्रकार से सॉफ्ट डिप्लोमेसी को आगे लेकर के जा रहे हैं, चाहे फिर वो योग के द्वारा है, संस्कृति के द्वारा है, कल्चर के द्वारा है। तो हमने एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया है कि we are a country of yoga, we are a country of culture and we are a country of peace and love. और वसुधैव कुटुंबकम यानी ये पूरा विश्व जो है बहुत बड़ा एक, एक ही संसार है और ध्यान जो है वो योग का एक अभिन्न अंग है। कभी-कभी हम कह देते हैं योगा एंड मेडिटेशन, बट ऐसा होता नहीं है।
हम्म।
ध्यान, meditation, pranayama, these are integral parts of yoga और उसे अलग करके हम नहीं देख सकते हैं। तो ये तो सौभाग्य की बात है ही कि विश्व का सबसे बड़ा ध्यान का केंद्र है, पर ये ज़रूरी है कि बड़े से बड़ा केंद्र बन जाए, पर फिर भी अगर हम भीतर जाना ना सीखें
जी।
हम्म।
तो फिर कोई फ़ायदा नहीं। तो नियमित योग साधना, नियमित ध्यान के माध्यम से हमें भीतर जाने की जो यात्रा है वो ज़रूर करनी चाहिए।
जी, और प्रतिष्ठा जी, आप तो खुद ही कल्चरल एम्बेसडर रही हैं। अगर हम देखें जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस साल भारत के पास थी, 200 से ज़्यादा मीटिंग्स का आयोजन हुआ, 60 से ज़्यादा शहर में पीपल्स मूवमेंट बन गया जी ट्वेंटी। लेकिन जो उसकी थीम थी वसुधैव कुटुंबकम, और उसी से जुड़ी बात हुई कि वन अर्थ वन हेल्थ, तो क्या इस साल एक बार नई जागृति हुई कि अगर जब मैं अपनी सेहत की बात करता हूं तो सिर्फ ह्यूमन हेल्थ नहीं, प्लांट्स, एनिमल, सॉइल, रिवर्स, पूरे इकोसिस्टम की बात करूं?
हम्म। एब्सोल्युटली, सिर्फ अपनी हेल्थ तो हो ही नहीं सकती। How is it possible if my environment is not clean, if air is not clean, तो मैं स्वस्थ कैसे रह सकता हूँ? हमारे शास्त्र कहते हैं कि धर्मार्थ काम मोक्षाणाम, यानी जो भी आप चाहते हैं वो इन चार चीज़ों के बीच में है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। धर्म से जुड़ा, अर्थ से जुड़ा, फाइनेंसेस से जुड़ा, काम यानी इच्छाओं से जुड़ा, या मोक्ष मुक्ति से जुड़ा। फिर कहा गया आरोग्यम मूलमुत्तमम। इन सबको पाने का तरीका तो आरोग्य ही है।
हम्म।
हम कह दें कि मैं शरीर से परे हूँ, बहुत अच्छी बात है, शरीर से परे की अवस्था में पहुंच जाएं, पर शरीर से परे की अवस्था भी शरीर के बिना नहीं आ सकती। So first thing is you should have a healthy body and in this healthy body resides a healthy mind.
hmm.
Yes.
तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम तन के धरातल पर शुरू करें, पर ये अवेयरनेस कि शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, शरीर जो है वो मोक्ष आयतन है, भोग आयतन नहीं है।
हम्म। <laughs> जब हम बात करते हैं कि अ, अक्सर कहते हैं कि ज़िंदगी में हार जीत तो लगी रहती है, और अभी हमारी अ, भारतीय क्रिकेट टीम world cup में फाइनल्स तक पहुंची थी और बहुत उसने वाहवाही भी बटोरी, लेकिन अ, अ, कहते हैं ना कि हार जीत अ, जो है वो एक हिस्सा है और आपको उसे अपनाना आना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल, हाँ, हाँ,
तो ये बात सब किस तरीके से समझे, क्योंकि लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा होगा ही।
बिल्कुल। जीवन है तो अप्स एंड डाउन्स हैं। आपकी सांस भी एक गति से तो नहीं चल रही ना, अप एंड डाउन।
हम्म।
हम जो बोल भी रहे हैं, हम ऐसे तो नहीं बोल रहे अमित जी ऐसा कीजिए, नहीं, उसमें भी एक मॉड्यूलेशन है।
जी।
हम्म।
तो इसके लिए एक सूत्र आता है बहुत अच्छा कि जीवन में जब बहुत दुखी हूँ तब भी इसे याद कर लो, और जब बहुत खुश हो तब भी याद कर लो। क्या कि वो दिन ना रहे तो ये दिन भी ना रहेंगे। तो जब आप बहुत खुश हैं ना तो अहंकार नहीं आएगा।
हम्म।
और जब बहुत दुखी हैं तो आप डिप्रेस नहीं होंगे। तो 2024 का मंत्र ये लेकर के जाइए कि वो दिन ना रहे तो ये दिन भी ना रहेंगे। Life is all about change, इसको हम योग की भाषा में कॉन्सेप्ट ऑफ अनित्य कहते हैं। तो इसके लिए कहा गया कि जीवन में सबसे बड़ा दुख ये है कि हम एक टेम्प्रेरी लाइफ में परमानेंट चीज़ों की तलाश कर रहे हैं।
Right.
So the moment we realise even my body is not permanent, तो जीवन में फिर आपको आनंदित रहने से, मतलब सुख दुख से भी ऊपर उठ के हम आनंद की अवस्था में रहें। समत्वम योग उच्यते, जो कुछ है मैं उसमें बस आनंद को जी रहा हूँ, क्योंकि ये तो बाहरी रूप में चलता रहेगा।
जी जी, उम्मीद है रोहित शर्मा और टीम आपकी बातों को सुनेगी, एक्सेप्ट करेगी। We still love our Indian cricket team. लेकिन 2023 भारतीय खेलों के लिए बहुत अच्छा रहा। शेफाली वर्मा की कप्तानी में अंडर 19 वुमेन्स world cup हमने जीता, पहली बार वुमेन्स प्रीमियर लीग का आयोजन हुआ। तो कुल मिलाकर बहुत सी उपलब्धियां रही। एशियाई खेल जब हुए तो उनमें और पैरा एशियाई खेलों में 100 से ज़्यादा पदक भारत लेकर आया। लेकिन हार जीत की बात जो आपने की भावना, chandrayaan 2 जब हुआ तो थोड़ी मायूसी लगी कि अंतिम पड़ाव क्यों नहीं हम पहुंच पाए। लेकिन इस साल chandrayaan 3 जब चांद पर सफलतापूर्वक सतह तक पहुंचा, 23 अगस्त राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, वो एक बड़ा प्राउड मोमेंट था।
बिल्कुल, और भारत जिस तरह से बढ़ रहा है और जिस संरक्षण में बढ़ रहा है, क्योंकि हम बहुत देशों में कार्य करते हैं, right now we are working in around 60 countries, और हमने हमेशा देखा कि कैसे भारत की छवि परिवर्तित हो रही है।
हम्म।
आज पहले लोग डरते थे भारत आने में, आज हमारे स्पिरिचुअल टूरिज्म को देखिए हम कहाँ लेकर के गए हैं, आज हम सॉफ्ट डिप्लोमेसी को देखिए कहाँ लेकर के गए हैं। So we are growing with each and every step.
2024 में space tourism, yoga on the moon possible?
Absolutely, देखिए क्या ये भी हो सकता है।
हाँ, चांद पर योगा अब दूर नहीं।
<laughs>
अच्छा, यहाँ पर अ, एक जिम्मेदारी की भी बात आ जाती है ना, हर किसी को अपनी जिम्मेदारी का एहसास हो तो कुछ बेहतर ही करता है।
I have a question for you then.
हम्म, हम्म।
जब 31 जुलाई इनकम टैक्स रिटर्न भरने की आखिरी तारीख थी तो भावना ने जिम्मेदारी निभाई, रिटर्न टाइमली डाली थी?
हम्म। आप तो जानते हैं मैं कितनी जिम्मेदार हूँ।
<laughs> लेकिन इस बार एक रिकॉर्ड हमने बनाया कि 7 करोड़ लोगों ने इस बार समय से अपनी आयकर की रिटर्न डाली।
हम्म, यस, हाँ
तो जब राष्ट्र निर्माण की बात है, समय से टैक्स देना भी तो एक कार्य है।
बिल्कुल। पहले तो आपकी मून वाली बात पे कह दें, मून पर योग हो ना हो, लेकिन अर्थ पर रह कर के भी आप मून मेडिटेशन कर सकते हैं।
हाँ। <laughs> अच्छा।
<laughs> तो चंद्र ध्यान जो है वो योग का एक बहुत प्यारा, अ, द-, एक मेथड होता है to just cool your mind and body.
अच्छा।
और एक चीज़ बहुत अच्छी है कि हम परिस्थितियों को बदलने में लगे रहते हैं, बट मनस्थिति को नहीं बदलते। जब परिस्थिति कुछ भी हो, मनस्थिति अगर मेरे नियंत्रण में है तो परिस्थिति भी मेरे नियंत्रण में धीरे-धीरे आती है। और उसका एक बहुत बड़ा उदाहरण है हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, जिनको हम हमेशा कहते हैं योगी प्रधानमंत्री। और मैं बार-बार ये बात कहती हूँ कि एक नरेंद्र तब निकले थे जिन्हें विवेकानंद जी के नाम से जाना, एक नरेंद्र अब निकले जिन्हें नरेंद्र मोदी के नाम से जाना। और उन्होंने योग, भारतीय संस्कृति और भारत को विश्व में एक अलग पहचान दिलाई है। तो और जब जहाँ तक टैक्स की बात है तो मुझे लगता है कि हर जिम्मेदार नागरिक को अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह से निभानी चाहिए, तभी एज अ नेशन हम ग्रो करेंगे।
जी, अगर किसी ने नहीं निभाई, नोटिस आ गया, तो फिर योग मदद कर सकता है?
हम्म। <laughs> मन की स्थिति को तो कंट्रोल करने में कर ही सकता है।
लेकिन अगर आपने रिटर्न नहीं डाली है तो फाइनेंशियल ईयर 22-23 की रिटर्न अभी भी डाल सकते हैं 31 दिसंबर तक, तो 2-3 दिन शेष हैं, थोड़ी फीस लगेगी। एक और बड़ा खूबसूरत लम्हा 2023 का, मार्च में जब ऑस्कर पुरस्कार मिला, एक नहीं दो दो, natu natu पे डांस और द elephant whisperers.
एब्सोल्युटली। हाँ। हाँ, देखिए हम तो वो संस्कृति हैं जहाँ योग और नृत्य दोनों के प्रणेता एक ही हैं।
अच्छा,
आप उन्हें योगीराज भी कहते हैं, नटराज भी कहते हैं, शिव, जिनको आपने और बड़े रूप में वसुधैव कुटुंबकम जी ट्वेंटी के समय भी देखा।
शिव।
तो योग और नृत्य दोनों का उद्गम और परिणति एक ही है, यानी दोनों दुख से आरंभ हुए। When man was sad so he searched for a permanent solution, उसे योग मिला। जब मनुष्य पहली बार आनंदित हुआ, खुश हुआ, तो उसे नृत्य, वो झूम करके नाच उठा। और दोनों हमें आनंद की ओर ले जाते हैं। और कला जो है, क्योंकि कलाकार का मतलब होता है जो कल को आकार दे, वही तो कलाकार है, वो कलहकार नहीं होता, वो कलाकार होता है।
जी, अच्छा।
तो कल को आकार देने वाला, तो हमारे कलाकारों ने इतना सुंदर कार्य किया और कैसे कला के माध्यम से हमने देश को एक पहचान दिलाई, तो ये हम सबके लिए बहुत सुंदर, बहुत सुंदर मोमेंट था।
आने वाले कल का संकल्प क्या है आपका?
आने वाले कल का संकल्प हमारा ही नहीं, सबका यही होना चाहिए कि पहली चीज़ हम अपने तन को स्वस्थ रखें, पर ये अवेयरनेस के साथ that this body also has to leave me, this is also temporary but still I have to keep it healthy. और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो आपको हमने कहा, हर पल में याद रखो कि वो दिन न रहे तो ये दिन भी न रहेंगे, and you are going to enjoy each and every moment of your life, live in present moment. जो अतीत में जीता है वो डिप्रेस रहता है, दुखी रहता है, जो भविष्य में जीता है वो एंजाइटी में।
एक ए, एक सवाल और बताइए, देखिए शुरू में इन्होंने बॉस की भूमिका निभाई थी, मैं एम्प्लॉय था।
हाँ। हाँ।
अब 1 जनवरी 2024 ना सोमवार पड़ रहा है, मंडे में वैसे ही मंडे मॉर्निंग ब्लूज होते हैं, और बॉस अगर छुट्टी ना दे, एम्प्लॉय क्या करे?
हाँ। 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 हाँ, ये तो बात है। तो तो आप आपको ये करना है कि उस अवस्था में भी थोड़ा एक एक बड़ा अच्छा सूत्र आता है कि विद्या अभ्यसनेनैव प्रसीदति। तो उसमें कहा गया कि गुरु जो हैं वो सेवा से प्रसन्न हो जाते हैं, बॉस जो हैं वो थोड़ी चाटुकारिता से प्रसन्न हो जाते हैं, नेता भी चाटुकारिता से, लेकिन विद्या जो है वो अभ्यास से प्रसन्न होते हैं। तो विद्या के लिए तो अभ्यास रखो और बॉस को थोड़ा खुश कर लो, थोड़ी तारीफ कर दो, कोई बुराई नहीं होती इसमें। है, तारीफ सबको अच्छी लगती है।
हाँ।
और ये एक आकर्षण का सूत्र है कि ये सूत्र आता है कि अगर आपको किसी को अपने वश में करना है बस उसकी तारीफ कर दीजिए, और हर किसी, झूठ नहीं बोलना, हर किसी में कुछ ना कुछ अच्छा होता है, बस उस अच्छे को अप्रिशिएट कर दीजिए, जीवन में आनंद आ जाएगा।
हाँ। जी जी बिल्कुल। और हम भी बिल्कुल भावना तहे दिल से शुक्रिया करते हैं आचार्य प्रतिष्ठा जी का, क्योंकि मई से जब डीडी मॉर्निंग शो शुरू हुआ तब से लगातार आपने बी पॉजिटिव के माध्यम से पॉजिटिविटी और सकारात्मक ऊर्जा आपने इस कार्यक्रम के माध्यम से दर्शकों तक पहुंचाई है।
हम्म, एब्सोल्युटली, हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आभार आपका।
और इस सुंदर कार्यक्रम के माध्यम से आप जो पॉजिटिविटी फैला रहे हैं, सकारात्मकता फैला रहे हैं, तो आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत साधुवाद।
Thank you, thank you very much.
Thank you.
Wish you a very happy new year 2024.
Same to you, same to you.
Happy new year.
Thank you.